नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप गणित पेडागॉजी के महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला देखने जा रहे हैं। गणित पेडागॉजी सीरीज की ये प्रमुख दसवीं वीडियो है। अगर आप गणित के साथ साथ सीटेट में पूछे जाने वाले अन्य सभी सब्जेक्ट्स के कंप्लीट पेडागॉजी को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, इसके अलावा सीटेट अपर प्राइमरी और प्राइमरी प्रीवियस ईयर सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन को डिटेल में देखना चाहते हैं, तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है, जीन पियाजे द्वारा दिए गए ज्ञान के क्षेत्रों में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? जीन पियाजे के अनुसार पूछा गया, ध्यान से समझिएगा। जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था, जिसके माध्यम से उन्होंने बताया था कि बच्चे सक्रिय रूप से भागीदारी करके स्वयं करके अपने ज्ञान की रचना करते हैं, यानी अपने संज्ञानात्मक विकास को बढ़ाते हैं। तो स्वयं करके सीखने वाला विकल्प हमारा सही होगा। साथ ही साथ गणित के संदर्भ में पूछा गया है, गणित के संदर्भ में, और यहाँ पर देख लीजिए लेव वाइगोत्स्की का टर्म क्या था, जो सामाजिक सांस्कृतिक बात करेगा, जो भी सामाजिक से जुड़ा बात करेगा वो वाला विकल्प हमारा उत्तर नहीं होगा, क्योंकि वो लेव वाइगोत्स्की का टर्म था सामाजिक सांस्कृतिक। ठीक है, चलिए अब विकल्पों में चलते हैं। पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि संख्याएं भौतिक ज्ञान में आती हैं क्योंकि बच्चे वस्तुओं को की गणना से संबंधित करके सीखते हैं। देखिए यहाँ पर गणित को क्या बताया जा रहा है, आ, क्योंकि ये प्रश्न जो है वो गणित के सेंस में ही पूछा गया है, गणित का पेपर है तो, तो बोला जा रहा है कि जो संख्याएं होती हैं यानी जो अंक होते हैं वो भौतिक ज्ञान में आता है, जो कि विकल्प को निगेटिव कर देता है। भौतिक ज्ञान यानी कि जिनको हम लोग फिजिकली छू करके देख पाएँ, फिजिकल जिसको छू करके देख सकते हैं उसे ही भौतिक हम लोग कहते हैं। तो संख्या को हम लोग छू करके महसूस नहीं कर सकते, छू करके आप संख्या को थोड़ी देख पाएंगे कि ये एक है ये दो है। संख्या को थोड़ी छूते हैं आप, तो वस्तु को छूते हैं ना। यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा। जैसे कि मान लीजिए दो कोई वस्तु है तो आप वस्तु को छू रहे हैं, उस दो अंक को नहीं छू रहे हैं। यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि संख्याएं भौतिक ज्ञान में आती है, तो ये भौतिक ज्ञान नहीं है, इस वजह से ये विकल्प निगेटिव था, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, संख्याएं सामाजिक परंपरागत ज्ञान में आती हैं क्योंकि बच्चे इन्हें वास्तविक दुनिया के अनुभव से सीखते हैं। मैं बार बार कह रहा हूं, सामाजिक सांस्कृतिक जो भी टर्म आएगा वो लेव वाइगोत्स्की का टर्म है और प्रश्न जीन पियाजे के अनुसार पूछा गया था, इस वजह से ये विकल्प हमारा नहीं हो सकता। चौथा देखिए, संख्याएं सामाजिक सांस्कृतिक ज्ञान में आती है क्योंकि प्रत्येक संस्कृति में संख्याओं का अलग अलग तरीके से दर्शाया जाता है, तो ये भी लेव वाइगोत्स्की का टर्म है, सामाजिक सांस्कृतिक टर्म, इस वजह से ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर तीन। देखिए, संख्याएं तर्क संगत गणितीय ज्ञान में आती हैं क्योंकि संख्याएं वे संबद्ध हैं, संबंध है जिनकी रचना बच्चा मन में करता है। ये बात बिल्कुल सही है। देखिए, अगर बच्चे के पुस्तक में एक बिल्ली का चित्र बना हुआ है और इसके आगे एक लिखा हुआ है, तो बच्चा इससे कोरिलेट करके समझ पा रहा है कि हाँ यहाँ पर एक आ, कोई जानवर है और इसलिए एक लिखा हुआ है। यही कहा जा रहा है क्योंकि वे संख्याएं संबंध आ, है, संख्याएँ वो संबंध है जिनकी रचना बच्चा मन में करता है। यानी कि एक बिल्ली को देखा तो वो समझ गया कि हाँ एक की बात की जा रही है। अगर यहीं उसके पुस्तक में दो बिल्ली बना रहेगा तो देख करके समझेगा, इसे से संबंध बनाएगा कि हाँ यहाँ पर देखिए दो बिल्ली था, तो इसके संबंध में उसके माइंड में ये इमेज बनेगा कि हाँ ये दो अंक की बात की जा रही है। तो ये तर्क है, ये तर्क है, बच्चा अपने मन में तर्क करता है कि यहाँ पर एक इमेज था तो मैं इसको एक संख्या बता रहा हूँ और ये दो इमेज था तो मैं इसको दो संख्या बता रहा हूँ। तो ये क्या है, ये तार्किक गणितीय ज्ञान ही तो है। इस वजह से विकल्प नंबर तीन बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक शिक्षिका अपने छात्रों को विभिन्न भुजाओं के माप वाले वर्गों के कटआउट देती है, यानी कि इस प्रकार से कोई छोटा, कोई बड़ा, कोई इस प्रकार से अलग-अलग कटआउट वर्ग का टीचर के द्वारा बच्चों को दिया जा रहा है। आगे पढ़िए, वह अपने ग्राफ पेपर पर वर्गों को रेखांकित करने और रेखांकित वर्ग खानों को गिनने के लिए कहती है। यानी कि कोई ग्राफ पेपर होगा इस प्रकार से जो छोटे-छोटे खाने बने होते हैं, आप लोगों ने बचपन में खूब पढ़ा होगा, ये ग्राफ पेपर है, ठीक है। इस ग्राफ पेपर पर इन कटआउट्स को रख करके, जैसे कि ये ग्राफ पेपर पर कटआउट इसको उठा करके यहाँ रखने की बात की जा रही है और छोटे-छोटे कितने खाने हैं उनको गिनने की बात की जा रही है, ठीक है। आगे पढ़िए, साथ ही छात्रों को उनके द्वारा रेखांकित किए गए खानों की संख्या और भुजा की लंबाई के बीच संबंध स्थापित करने के लिए कहती है। अब इनका भुजा क्या है, एक भुजा की लंबाई क्या है और इस पर खानों की संख्या टोटल गिन करके उनके बीच रिलेशन बताने की बात की जा रही है। तो जाहिर सी बात है जो छोटे छोटे खाने हैं वो इसके क्षेत्रफल को बताएगा और क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा का स्क्वायर होता है। यानी कि यहाँ पर शिक्षिका के द्वारा पहले उदाहरण प्रस्तुत किया गया है और उसके बाद से एक नियम पर पहुंचा गया कि इसका जो क्षेत्रफल होगा वो भुजा का स्क्वायर होगा। क्यों? क्योंकि खानों की संख्या और एक भुजा की लंबाई में रिलेशन बताने की बात की जा रही है। तो रिलेशन क्या बनेगा, पूरा खानों की संख्या जो होगी वो भुजा के स्क्वायर के बराबर होगी और पूरे खानों की संख्या क्या होता है, क्षेत्रफल होता है। यानी कि पहले उदाहरण के माध्यम से, उदाहरण क्यों, क्योंकि यहाँ पर कई उदाहरण प्रस्तुत किए गए और सभी वर्गों को इस ग्राफ पेपर पर वो बच्चा रख रख, रख करके देख रहा होगा। यानी उदाहरण से क्षेत्रफल के नियम तक पहुंचा गया है और हमसे प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित विधियों में से कौन सा विधि का उपयोग किया गया है। तो जब हम लोग उदाहरण से नियम की ओर चलते हैं तब इसे हम लोग आगमनात्मक विधि कह रहे होते हैं। विकल्प नंबर एक बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, गणित के शिक्षण और अधिगम में प्रौद्योगिकी के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। पॉजिटिव सेंस में हमसे पूछा गया, ठीक है। चलिए चौथा विकल्प दिया गया, प्रौद्योगिकी के उपयोग से गणित में अन्वेषण और खोज का क्षेत्र कम हो जाता है। तो ये विकल्प बिल्कुल निगेटिव है, क्योंकि टेक्नोलॉजी की बात की जा रही है, टेक्नोलॉजी के माध्यम से हम लोग जो थ्री डी कॉन्सेप्ट होता है, जैसे कि घन हो गया, घनाभ हो गया, ये सभी जो कॉन्सेप्ट बच्चे को टू डी में इमेज में नहीं समझ में आता है, वो हम लोग टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके बच्चे को थ्री डी कॉन्सेप्ट में दिखा करके उसको खोज करने के लिए प्रेरित कर सकते हैं। और यहाँ पर यह विकल्प क्या कह रहा है कि अन्वेषण और खोज का क्षेत्र कम हो जाता है, तो ये विकल्प निगेटिव दिया गया, इस वजह से हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, प्रौद्योगिकी के प्रयोग के कारण छात्र पर्याप्त प्रश्नों का अभ्यास नहीं करेंगे, ये भी विकल्प निगेटिव है। प्रौद्योगिकी का प्रयोग, आज हम लोग आईसीटी की बात करते हैं, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की बात करते हैं शिक्षा के क्षेत्र में, तो इससे बच्चे को चीज़ों को बेहतर तरीके से समझने में मदद, मदद मिलती है। इसका उपयोग कतई भी इस लिए नहीं किया जाता है कि बच्चे अभ्यास नहीं करेंगे, इस वजह से ये भी विकल्प निगेटिव हो गया, क्योंकि टेक्नोलॉजी का प्रयोग इसलिए किया जा रहा है ना कि ताकि बच्चे अच्छी तरीके से समझ पाएँ, इस वजह से निगेटिव था, क्योंकि ये कह रहा था कि इससे बच्चों को पर्याप्त अभ्यास करने का मौका नहीं मिलेगा या फिर बच्चे अभ्यास नहीं करेंगे, इसलिए निगेटिव हो गया। ठीक है, पहला देखिए, प्रौद्योगिकी का प्रौद्योगिकी का उपयोग गणित के अध्यापक के महत्व को कम कर देता है, तो ये भी विकल्प निगेटिव है। अगर टेक्नोलॉजी ही केवल रिक्वायर्ड होता और टीचर की कमी महसूस नहीं होती तो फिर आज विद्यालय ही नहीं होते, शिक्षक ही नहीं होते। आज तो सबके मोबाइल में इंटरनेट है, सबको ही टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके गणित समझ सकता है, लेकिन आखिर आज भी टीचर की आवश्यकता है ना। यानी कि ये कहा नहीं कहा जा सकता कि प्रौद्योगिकी के उपयोग से टीचर के महत्व को कम किया जा सकता है, ये कभी भी नहीं संभव है, क्योंकि कितना भी टेक्नोलॉजी एडवांस क्यों ना हो जाए, मशीन एक मशीन की तरह ही तो व्यवहार करेगा। वो टेक्नोलॉजी जो हम लोग यूज कर रहे हैं, मोबाइल हो गया, कंप्यूटर हो गया, स्मार्टफोन हो गया, ये सब क्या है, मशीन ही तो है। बच्चे के मन में विभिन्न प्रकार की प्रश्न उत्पन्न हो सकते हैं, जिसका एक टेक्नोलॉजी के माध्यम से उसके सभी प्रश्नों का जवाब नहीं दिया जा सकता, क्योंकि टेक्नोलॉजी क्या है, उसमें हम लोग जो उसको रिस्पॉन्स करने के लिए जो इंस्ट्रक्शन देंगे उसी के हिसाब से तो, तो रिस्पॉन्स कर रहा होगा। अब वहां पर बच्चे के मन में क्या-क्या व्याकुलता है, क्या-क्या नई चीज़ें जानने की इच्छा है, ये एक टीचर ही उसकी व्याकुलता को शांत कर सकता है। इस वजह से ये कहना कि अध्यापक का महत्व कम हो जाएगा, ये विकल्प निगेटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर टू देखिए, प्रौद्योगिकी गणित नहीं है, यह केवल गणित को करने की एक विधि है। मैं बार बार कह रहा था कि जहां पर केवल दिख जाए वो आपको विकल्प निगेटिव हो जाता है और कभी भी आपका उत्तर नहीं होगा। लेकिन आपको समझना ये होगा कि यहां पर केवल निगेटिव सेंस में नहीं है। क्यों, ध्यान से समझिएगा। कहा जा रहा है कि प्रौद्योगिकी गणित नहीं है, यह केवल गणित को करने की एक विधि है। यहां पर केवल ये बताया जा रहा है कि गणित करने की विधि है, यानी कि जो प्रौद्योगिकी है, जो टेक्नोलॉजी है, वो एक पार्ट मात्र है गणित का, ये बताया जा रहा है। यहां पर केवल निगेटिव नहीं था, इस वजह से ये विकल्प ही पॉजिटिव है और यही हमारा बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक प्राथमिक कक्षा गणित के अध्यापक ने योग पर आधारित निम्न दो शाब्दिक प्रश्न श्यामपट्ट पर लिखे, यानी कि जो इबारती वाले प्रश्न होते हैं वो श्यामपट्ट पर लिखे गए हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है, एक थैले में ग्यारह गेंद है और दूसरे थैले में चौदह गेंद है, कुल मिलाकर के कितनी गेंद है? तो पहले में ग्यारह और दूसरे में चौदह गेंदें बताए जा रहे हैं और कुल मिलाकर के गेंदों की संख्या पूछी जा रही है, यानी कि जोड़ एडिशन की बात की जा रही है। एडिशन पर आधारित ये इबारती वाले प्रश्न है, शाब्दिक प्रश्न है। दूसरा प्रश्न देखिए, एक खिलौने कार का मूल्य दो सौ पैंतालीस रुपये है, यदि मूल्य में पचास रुपये की वृद्धि हो जाए तो खिलौने कार का नया मूल्य क्या होगा? तो पहले के मूल्य में पचास रुपये वृद्धि हो गया, यानी ये भी जोड़ने की बात की जा रही है, एडिशन पर आधारित एक इबारती वाला प्रश्न है। अब हमसे प्रश्न पूछा जा रहा है, निम्नलिखित निम्न प्रश्नों में से कौन सा कथन उपरोक्त दो शाब्दिक प्रश्नों के पूछे जाने का उद्देश्य प्रदर्शित करता है, यानी कि दो शाब्दिक प्रश्नों को पूछने का टीचर का मेन एम क्या है, ये हमसे पूछा जा रहा है। चलिए चौथे विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि दिए गए शाब्दिक प्रश्नों का लक्ष्य केवल शाब्दिक प्रश्नों में विविधता का योगदान देना है। तो केवल जहाँ पर भी आ गया आपको हमेशा ध्यान रखना है कि ये निगेटिव होता है। इसके पहले वाले प्रश्न में केवल पॉजिटिव सेंस में था। क्यों? क्योंकि यही तो क्रिटिकल थिंकिंग है कि एक ही शब्द कैसे एक जगह निगेटिव हो रहा है, कैसे एक जगह पॉजिटिव हो रहा है। ये आपको चिंतन से आएगा। जब आप इस तरह के पचास सौ प्रश्न सॉल्व करेंगे तो आपको खुद ये सभी समझ में आने लगेगा कि हाँ कहाँ पर केवल पॉजिटिव होगा और कहाँ पर केवल निगेटिव होगा। यहाँ पर देखिए ये कहा जा रहा है कि दिए गए शब्द, दिए गए शाब्दिक प्रश्न का लक्ष्य केवल शाब्दिक प्रश्नों की विविधता का योगदान करना है। तो केवल यहाँ पर एकमात्र इसके केवल एक ही एस्पेक्ट की बात कर रहा था, इस वजह से निगेटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, योग पर दी गई केवल दो परिस्थितियाँ ही प्राथमिक स्तर पर योग की संरचना पढ़ाने के लिए पर्याप्त है। यहाँ पर भी केवल निगेटिव है। क्यों? क्योंकि कहा जा रहा है कि केवल यही दो ऐसे प्रश्न हैं जिसके माध्यम से बच्चों को योग की संकल्पना सिखाई जा सकती है। तो क्या केवल इन दो प्रश्नों से बच्चे एडिशन सीख जाएँगे, जोड़ना सीख जाएँगे? नहीं सीखेंगे। तो ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, छात्र योग और व्यकलन के शाब्दिक प्रश्नों के बीच अंतर करना सीखते हैं। व्यकलन मतलब होता है घटाना, सब्सट्रैक्शन। तो दोनों प्रश्न जो थे वो योग पर आधारित थे, इसमें व्यकलन की बात ही नहीं आनी चाहिए और ये विकल्प व्यकलन की बात कर रहा है, इस वजह से ये हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर एक देखिए, छात्र गणितीय योग की संरचना को समझने और योग की अवधारणा का उपयोग विभिन्न परिस्थितियों में पहचानने में सक्षम होने चाहिए। ये विकल्प सबसे ज्यादा पॉजिटिव है, यानी कि एक ही प्रश्न को एक ही प्रश्न को अलग-अलग तरीके से बच्चों के सामने रिप्रेजेंट किया जा रहा है भाषा के माध्यम से, ताकि बच्चे में जो एडिशन का, जो जोड़ने का अवधारणा है वो और मजबूत किया जा सके और बच्चा विभिन्न परिस्थितियों में इस प्रकार के एडिशन पर आधारित प्रश्नों को देख करके उसको पहचानने में सक्षम हो, ये बात की जा रही है। यही विकल्प बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा 2005 यानी एनसीएफ 2005 का विचार है कि गणित उस स्थिति में होता है जहाँ, चलिए पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि छात्र प्रश्नों का हल पेपर पेंसिल तकनीक से करने में सक्षम हो। तो गणित का मेन जो उद्देश्य होता है एनसीएफ 2005 के अनुसार ये, ये होता है कि बच्चे अपने दैनिक जीवन में जो भी उनका थिंकिंग है, जो भी उनका समालोचनात्मक चिंतन है, वो गणितीय रूप में हो पाए। गणितीय रूप में कैसे? जैसे कि बच्चा अपने दैनिक जीवन में जो कुछ भी कर रहा है उसको मैथमेटिकली सोच पाए कि आज मैंने दिन भर कितना समय पढ़ाई किया, तो समय कैसे वो जांचेगा। जाहिर सी बात है मैथमेटिकल जो संख्याएँ होती हैं, नंबर्स होती हैं, उन्हीं को के बारे में उसको रिप्रेजेंट करना होगा। इसके बाद से अगर बच्चा ये देख रहा है कि आज दिन भर मैंने कितना खर्चा किया, तो इसमें भी गणित आ रहा है। यानी जो कुछ भी बच्चा चिंतन कर रहा है उसमें मैथमेटिकली वो चिंतन कर पाए, क्रिटिकल थिंकिंग कर पाए, ये होता है गणित का मेन उद्देश्य एनसीएफ 2005 के अनुसार। और ये विकल्प पहला वाला केवल पेपर पेंसिल से प्रश्न को हल करने के लिए बोल रहा था, काफी संकुचित है, इस वजह से ये हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि निगेटिव सेंस में था। दूसरा देखिए, सूत्रों और कार्यविधियों पर आधारित केंद्रित करते हुए छात्र गणित पढ़ रहे हैं, तो सूत्र हमेशा निगेटिव सेंस में माना जाता है। क्यों निगेटिव होता है? देखिए, सूत्र का प्रयोग करने से ये कंफर्म नहीं होता है कि बच्चा कॉन्सेप्ट सीखा है या नहीं, क्योंकि अगर मैं बच्चे से बोलूं कि जो आयत होता है उसका परिमाप क्या होता है, और बच्चे सूत्र को रटे हुए हैं दो गुणे लंबाई धन चौड़ाई, लेकिन ये सूत्र आता कहाँ से, हो सकता है बच्चा इस अवधारणा को ना जानता हो। परिमाप क्या होता है, चारों भुजाओं का योग। अब देखिए एक बार लंबाई ये आया हुआ है, एक बार लंबाई ये आया हुआ है, यानी कि दो बार लंबाई ऐड हुआ है, लंबाई को दो बार ऐड कर देता हूं, उसके बाद एक बार चौड़ाई ये आया, एक बार चौड़ाई ये आया, यानी दो बार चौड़ाई आया, दो बार चौड़ाई को मैं ऐड कर देता हूं। अब यहाँ पर देखिए L plus L two L और B plus B two B हो गया, तो टू मैं कॉमन ले लेता हूँ तो एल प्लस बी यहाँ से ये आता है। ये मेन कॉन्सेप्ट है। अब सूत्र का प्रयोग अगर बच्चा डायरेक्टली केवल ये कर रहा है तो बच्चे को मेन कॉन्सेप्ट पता नहीं है, इस वजह से सूत्र को निगेटिव माना जाता है, क्योंकि गणित का मेन उद्देश्य ये है कि बच्चों को सूत्र पर आधारित ना करके मेन कॉन्सेप्ट बताया जाए, और ये विकल्प सूत्र की बात कर रहा था, इस वजह से ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए, गणित की परीक्षा में छात्र सफलतापूर्वक प्रदर्शन कर रहे हैं। केवल परीक्षा में प्रदर्शन करना ही गणित का उच्च उद्देश्य नहीं है। अपने दैनिक जीवन में किसको किस तरीके से उसको इस्तेमाल किया जाए, गणितीकरण किया जाए, अपने थिंकिंग में किस प्रकार से लाया जाए, ये मेन उद्देश्य होता है एनसीएफ के अनुसार। तो ये भी विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर तीन, देखिए छात्र गणित को अपने जीवन के अनुभवों के भाग जैसा देखते हैं और वो अर्थपूर्ण प्रश्नों को प्रस्तुत और हल करते हैं। अपने दैनिक जीवन के अनुभव यानी कि गणितीकरण अपने जीवन में अनुभव में उतारने की बात की जा रही है, ये विकल्प बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, गणितीय खेल और पहेलियाँ सहायता करती हैं। गणित मैथमेटिकल गेम और पहेलियाँ जो होती हैं वो किसमें सहायता करती हैं, ये हमसे पूछा जा रहा है। पहला दिया गया है गणित और रोजमर्रा के विवेचन के बीच संबंध स्थापित करने में। बिल्कुल सही बात है। गणितीय खेल क्या होते हैं, ध्यान से समझिएगा। जैसे कि मान लीजिए कि बच्चों को ग्रुप में बांट दिया गया, बच्चों को ग्रुप में बांट दिया जा, बांट दिया गया और बोला गया कि आप लोग एक गेम खेलेंगे जिसमें पहला बच्चा जाकर के लाइन में खड़ा हो जाएगा और अगला बच्चा अगला नेचुरल नंबर यानी प्राकृतिक संख्या के ग्रुप में खड़ा होगा, यानी अगले के बाद एक के बाद अगला नेचुरल नंबर क्या आएगा, दो आएगा, तो अगले ग्रुप में दो बच्चे खड़े होंगे। इसी प्रकार से दो के बाद अगला नेचुरल नंबर क्या आएगा, तीन आएगा, तो अगले ग्रुप में तीन बच्चे खड़े होंगे। इसी प्रकार से तीन के बाद अगला नेचुरल नंबर क्या आएगा, चार आएगा। तो प्रत्येक बच्चे को ये ज्ञात होगा, ये नियम ज्ञात होगा और इस नियम के अनुसार बच्चे ग्रुप में आगे जाकर के खड़े हो रहे होंगे। अगली बार कितने बच्चे खड़े होंगे, पांच बच्चे खड़े होंगे। तो ये कहा जा रहा है कि गणित, गणित और रोजमर्रा के विवेचन के बीच संबंध स्थापित करने में ये मदद करता है, तो बिल्कुल सही बात है। मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट बच्चे गणितीय खेल के माध्यम से सीख सकते हैं, तो ये विकल्प पॉजिटिव था, हमारा उत्तर होगा। दूसरा देखिए, बच्चों को गणित के प्रति सकारात्मक अभिवृत्ति के विकास में सक्षम करते हैं, बिल्कुल सही बात है। अब देखिए सकारात्मक अभिवृत्ति मतलब कि बिल्कुल पॉजिटिव एटीट्यूड ये बच्चों के मन में ला रहा है। क्यों? क्योंकि बच्चे खेल रहे हैं। देखिए जो ग्रुप में करने वाला अभी मैंने आपको बताया, बच्चे खेल रहे थे, कुछ भी पढ़ नहीं रहे हैं, लेकिन खेल के माध्यम से ही वो चीज़ों को समझने में सक्षम हो रहे हैं। तो इससे बच्चे क्या होंगे कि गणित के प्रति जो उनका भय रहता है वो कम होगा, और जैसे ही भय कम होगा वो सकारात्मक एटीट्यूड लेकर के कक्षा में आएंगे गणित पढ़ने के लिए। ये विकल्प बिल्कुल पॉजिटिव था, हमारा उत्तर होगा। तीसरा देखिए, अध्यापक का कार्य कम करने तथा प्रश्नों को स्वयंपट पर हल करने की एक एकरसता को समाप्त करने में, ये विकल्प निगेटिव है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये जो वर्ड लिखा गया है अध्यापक का कार्य कम करने में, ये इसको निगेटिव बना देता है। क्यों? क्योंकि आज हम लोग बाल केंद्रित शिक्षा की बात करते हैं, जिसमें बालक केंद्र में बालक की बात होनी चाहिए कि बालक के लिए परिस्थिति आसान होनी चाहिए। अब यहाँ पर टीचर के लिए परिस्थिति आसान हो रही, कठिन हो रही, इसे कोई मतलब नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि शिक्षा का काम ही है कि एनी how बच्चे को पढ़ाना है, चाहे आपके लिए काम आसान हो या फिर मुश्किल हो। यहाँ पर बात बच्चों की होनी चाहिए कि बच्चों के लिए आ, किस तरीके से आसान तरीके से बच्चों को सिखाया जा सकता है। जबकि ये विकल्प टीचर की बात कर रहा था, इस वजह से ये विकल्प निगेटिव हमारा उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए, कक्षा में अनुशासन बनाए रखने में। देखिए, कक्षा में बहुत ज़्यादा अनुशासन भी एक तरीके से घातक होता है। अनुशासन अब ऐसा ना हो कि बच्चे बिल्कुल डरे हुए हैं, कक्षा में कोई प्रश्न ही नहीं पूछ रहे हैं, तो इससे होगा क्या कि बच्चे जब इंटरेक्ट नहीं करेंगे तो चीज़ों के बारे में सीखेंगे नहीं। और वैसे भी अनुशासन बनाए रखने के लिए आज हम लोग बाल केंद्रित शिक्षा की बात करते हैं, जिसमें स्व अनुशासन की बात की जाती है, यानी बालक को आप इस तरीके से पढ़ाइए कि बालक उसमें रुचि लेने लगे, और जब भी किसी काम में इंटरेस्ट लेता है बच्चा तो निश्चित तौर पर उसको करने के लिए तत्पर होता है। जब वो खुद रुचि लेगा तो खुद से स्व अनुशासित होगा। तो किसी भी गणितीय खेल और पहेली का मेन उद्देश्य बच्चों को अनुशासन में लाना नहीं है, क्योंकि मेन उद्देश्य ये होता है कि बच्चों को गणित के प्रति रुचि उत्पन्न की जाए ताकि वह खुद से स्व अनुशासित हो सके। इस वजह से यह भी विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा, यानी कि केवल एक और दो वाला विकल्प सही है। चलिए अब ऑप्शंस में चलते हैं। दिए गए ऑप्शन में देखिए, केवल ऑप्शन नंबर दो में बात की गई है, ए और एक और दो, इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, प्राथमिक स्तर पर पैटर्न यानी कि प्रतिमान एक महत्वपूर्ण गणितीय अवधारणा है क्योंकि, ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर प्रतिमान पैटर्न का मतलब कि विभिन्न प्रकार की जो आकृतियां होती है, जो पैटर्न्स होते हैं, उनकी बात की जा रही है कि गणित का महत्वपूर्ण अवधारणा क्यों माना जाता है। ध्यान से समझिएगा, पहला दिया गया पैटर्न देखने में आकर्षक होते हैं, तो ये कोई बहुत बड़ा तुक नहीं बनता है कि पैटर्न आकर्षक होते हैं इसलिए इसको शामिल कर लिया जाए। आकर्षक तो बहुत चीज़ होते हैं देखने के लिए बच्चों के लिए, तो क्या सबको गणित में शामिल किया जा सकता है? नहीं किया जा सकता है। तो केवल आकर्षक के आधार पर पैटर्न को शामिल नहीं किया गया, इस वजह से ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, पैटर्न को बनाने में विविध सामग्री का उपयोग किया जा सकता है, ये भी कोई खास मतलब नहीं है। तीसरा देखिए, पैटर्न अनेक प्रकार से बनाया जा सकता है, ये भी निगेटिव है। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर चार, देखिए पैटर्न अधिगमकर्ताओं के में बीज गणित की आधारभूत अवधारणा को विकसित करते हैं, ये विकल्प बिल्कुल पॉजिटिव है। जैसे बीजगणित का आ, आ, आधारभूत अवधारणा क्या हुआ, जैसे कि बीजगणित में जैसे हम लोग विभिन्न बीजी व्यंजक जो एक्स हो गया, वाई हो गया, जेड हो गया, या फिर कुछ भी चीज़ें जिनका हम लोग मान निकाल रहे होते हैं, तो इन पैटर्न्स के माध्यम से हम लोग निकाल सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर प्रश्न इस प्रकार से पूछे कि एक समद्विबाहु त्रिभुज है, एक समद्विबाहु त्रिभुज है, आ, तो इसकी तीसरी कोण का माप, तीनों कोणों का माप क्या होगा। एक समद्विबाहु त्रिभुज है, मान लीजिए ये कोण त्रिभुज ए बी सी हो गया जो कि समद्विबाहु है, तो इसके तीनों अंतःकोणों का मान क्या होगा अलग अलग, ये हमसे पूछा गया है। तो इसमें देखिए हम लोग क्या करते हैं, इसको एक्स मानते हैं, इसको वाई मानते हैं, इसको जेड मानते हैं। ये क्या है, ये बीजीय व्यंजक है। अब चूंकि ये समद्विबाहु त्रिभुज है, यानी ये ए ए बी और ए सी भुजा बराबर हो गई। अब जब हमने प्रमेय पढ़ाया कि जब दो भुजाएँ बराबर होती हैं तो उनके आमने सामने के कोण बराबर होते हैं, तो इसलिए कोण एक्स जो है वो कोण वाई के बराबर हो गया। ये क्या हो रहा है, ये बीजीय समीकरण ही तो है कि कोण एक्स कोण वाई के बराबर हो गया। अब एक और हमने प्रमेय पढ़ रखा है कि कोण त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का जो योग होता है वो कितने के बराबर होता है, 180 अंश के बराबर होता है। यानी कोण एक्स धन कोण वाई धन कोण जेड का मान कितना हो जाएगा, 180 अंश। अब देखिए कोण एक्स बराबर कोण वाई है, यानी कि कोण वाई की जगह अगर हम लोग कोण एक्स रख दें तो क्या हो जाएगा, टू कोण एक्स हो जाएगा प्लस कोण जेड बराबर 180 अंश, ठीक है। तो एक यहाँ पर हमें सूत्र ये मिल गया, ये सूत्र कह रहा हूँ, इक्वेशन हमें ये मिल गया टू एक्स कोण टू एक्स प्लस कोण जेड बराबर 180 अंश। तो इससे होगा क्या कि ये एक समीकरण हमें मिल गया और दूसरा समीकरण निकाल करके हम इन तीनों का यहाँ पर इक्वेशन निकाल सकते हैं। हो सकता है कुछ और कंडीशन दिया गया रहा है जिसके माध्यम से हम लोग इस इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर मेन एम ये नहीं है कि इसको सॉल्व करके एक्स और वाई जेड का मान निकाला जाए। यहाँ पर मेन ये एम ये था कि बीजगणित का जो आधारभूत अवधारणा है कि जो चीज़ें हमें नहीं पता है उसको किस प्रकार से हम लोग बीजीय व्यंजक मान करके उसका वैल्यू निकाल सकते हैं, उसका कॉन्सेप्ट बच्चे के अंदर बिल्ड किया जा सकता है इस पैटर्न के माध्यम से, इस प्रतिमान के माध्यम से। यही इसका गणितीय अवधारणा कहा जाता है, इसीलिए इसको महत्वपूर्ण गणितीय अवधारणा कहा जाता है। विकल्प नंबर चार बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। उम्मीद करता हूं आपको बेहतर तरीके से समझ में आया होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, गणित के शिक्षक ने छात्रों के सामने निम्नलिखित प्रश्न रखा। देखिए प्रश्न क्या पूछा गया है, सबसे बड़ी और सबसे छोटी चार अंकों वाली संख्या बनाने के लिए कोई भी चार अलग-अलग अंकों का उपयोग करो, परंतु शर्त यह है कि इकाई छह सदैव इकाई के स्थान पर होना चाहिए। उपरोक्त प्रश्न के संबंध में कौन सा कथन सही है? ध्यान से समझिएगा, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या और चार अंकों की सबसे छोटी संख्या बनाने की बात की गई है और ये कहा जा रहा है कि इकाई के अंक पर हमेशा छह रहेगा। ये कंफर्म कर दिया गया कि दोनों संख्याओं में इकाई के अंक पर हमेशा छह रहेगा। तो सबसे बड़ी संख्या चार अंकों की क्या हो जाएगी, नौ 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 हो जाएगी, और सबसे छोटी संख्या क्या हो जाएगी, तो एक के आगे जीरो जीरो लगा देंगे तो ये सबसे छोटी संख्या हो जाएगी और ये सबसे बड़ी संख्या होगी जिसमें इकाई के अंक पर दोनों में छह है। तो ये तो बिल्कुल यूनिक आंसर आ रहा है ना, कहाँ बच्चों को कुछ क्रिटिकल थिंकिंग करने का मौका मिल रहा है। यानी कि जो चीज़ें हैं, जो बच्चे यूनिक लाने के लिए जितना थिंकिंग करेंगे बस उतना ही थिंकिंग होगा, इससे ज़्यादा कुछ प्रत्येक बच्चे का उत्तर जो होगा वो कॉमन आएगा, क्योंकि इसमें एक ही संभावना बन रही है रिजल्ट को लाने के संदर्भ में। इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। चलिए पहले विकल्प से शुरुआत करते हैं। पहला दिया गया है, यह खुले खुले सिरे वाला प्रश्न है। खुले सिरे वाला नहीं है, खुले सिरे वाला प्रश्न उस प्रश्न को बोलते हैं जिसमें प्रत्येक बच्चे का उत्तर अलग आने की संभावना हो। यहाँ पर कोई भी, चाहे कक्षा में सौ बच्चे हों या फिर हज़ार बच्चे हों, सबका उत्तर एक ही आएगा, जो कि मैंने आपको बताया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कंडीशंस दे दिए गए हैं कि आपको बड़ी संख्या और छोटी संख्या को ही निकालना है, जिसमें इकाई के स्थान पर छह हो। तो कंडीशंस बिल्कुल एक तरीके से यूनिक आंसर की तरफ ले जा रहा है, इस वजह से ये खुले सिरे वाला प्रश्न नहीं है बल्कि बंद सिरे वाला प्रश्न है, ठीक है। दूसरा देखिए, प्रश्न को हल करने के लिए दिए गए आंकड़े अपर्याप्त हैं, तो ये विकल्प निगेटिव है। आंकड़े अपर्याप्त नहीं है, आंकड़ों का प्रयोग करके हुए हम लोग फाइनल रिजल्ट तक पहुंच चुके थे, तो कहाँ अपर्याप्त हो गया। चौथा देखिए, इस प्रकार के प्रश्न कक्षा में पूछने से बचना चाहिए क्योंकि इनको हल करने में अधिक समय नष्ट हो जाता है, तो ये भी विकल्प निगेटिव है। अगर केवल हम लोग समय पर फोकस करेंगे कि हमें समय बचाना है तो बच्चे कहाँ कॉन्सेप्ट सीख पाएंगे। बच्चे का कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, चाहे समय कितना भी लग जाए, समय इंपॉर्टेंट नहीं है, मेन एम ये है कि बच्चे का कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। इस वजह से ये भी विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर तीन देखिए, प्रश्न का अनन्य उत्तर है। अनन्य का मतलब होता है यूनिक, यूनिक मतलब कि एक ही, प्रत्येक बच्चे का यूनिक एक ही आंसर आ सकता है, इसके अलावा दूसरा आंसर नहीं आएगा, जिस पर पहुंचने के लिए तर्कसंगत चिंतन की आवश्यकता है। तर्कसंगत चिंतन मतलब कि देखिए, इकाई के स्थान पर जो छह फिक्स कर दिया गया था तो उसी के लिए थोड़ा सा चिंतन करने की आवश्यकता होगी कि इकाई पर दोनों में छह रख देना है और उसके अनुसार छोटी संख्या और सबसे बड़ी संख्या हमको निकालनी है, तो ये बिल्कुल अप्रोप्रिएट हो जाएगा और यही बिल्कुल सटीक जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया है, छात्रों द्वारा दैनंदिनी, जिसे जर्नल बोला जाता है, लिखना गणितीय मूल्यांकन के एक उपकरण की तरह है जो कि केंद्रित है। ध्यान से समझिएगा, दैनंदिनी का मतलब ये होता है कि जो डे टू डे बच्चे लाइफ में जो कुछ भी उनकी घटनाएं हो रही हैं उनको गणितीय भाषा में किस प्रकार से लिखा जा सकता है। जैसे कि आज मैं सुबह छः बजे उठा, छः बजे क्या है, गणितीय अंक है। सुबह उठने के बाद से मैं दस मिनट शौच में अपना समय व्यतीत किया, दस मिनट फिर से गणितीय अंक आ गया, उसके बाद से मैंने दो मिनट में ब्रश किया, उसके बाद से सुबह का नाश्ता लेने के बाद से मैं छः बजे माफ़ कीजिएगा दस बजे ऑफिस चला गया। तो दस बजे यहाँ पर क्या है, दस बजे फिर से गणितीय आ गया, उसके बाद से ऑफिस में मैंने आठ घंटे बिताए, आठ घंटे के बाद से शाम को छः बजे मैं घर पर आया, छः बजे आने के बाद से मैं रास्ते से राशन का सामान लेकर के आया जो कि पाँच सौ पच्चीस रुपये का हुआ था। यहाँ पर देखिए सब कुछ मैथमेटिकली मैं थिंकिंग कर रहा हूँ, मैथमेटिकली अपने दैनिक जीवन से जोड़ करके गणित कर रहा हूं, यानी कि गणित का प्रयोग दैनिक जीवन में करना, यानी कि जो कुछ भी आप कर, दैनिक जीवन में किए हुए हैं उसी को राइट डाउन करने की बात की जा रही है, लिखने की बात की जा रही है, और वो भी गणितीय भाषा में, ठीक है। इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। चौथा विकल्प दिया गया है छात्रों के प्रश्न हल करने और कौशल को सुधारने में, तो ये विकल्प निगेटिव है। केवल प्रश्न हल करना जहां पर बात, भी बात आएगी वो विकल्प निगेटिव होता है, क्योंकि मैथ का जो ब्रॉड सेंस होता है वो बच्चे को दैनिक जीवन में किस प्रकार से गणितीय चिंतन में सहायता किया जा सकता है, ये उसका ब्रॉड सेंस है। केवल प्रश्न को सॉल्व करना बहुत संकुचित है, इस वजह से ये विकल्प निगेटिव हो गया। तीसरा देखिए, छात्रों की गणित भाषा को सुधारने में यह भी विकल्प निगेटिव है। केवल लैंग्वेज नहीं सुधारना है बल्कि थिंकिंग में मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स को लाना है, ठीक है, इस वजह से यह भी विकल्प निगेटिव है। दूसरा देखिए, कक्षा में छात्रों के सामने आने वाली समस्याओं को संबोधित करने में, केवल समस्या को संबोधित करने तक ये सीमित है, प्रश्न को सॉल्व करने तक सीमित है, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, छात्रों को प्रोत्साहित करने पर कि वे गणित के शिक्षण और अधिगम से संबंधित समस्याओं को प्रतिबिंबित कर सकते हैं। प्रतिबिंबित कर सकते हैं यानी कि मतलब जो प्रॉब्लम्स बच्चे गणित में सॉल्व कर रहे हैं वो अपने दैनिक जीवन में जोड़ करके उसको सीख सकते हैं, ये कहने का मतलब है। और इससे जब बच्चे मोटिवेट होंगे तो गणितीकरण उनके दैनिक जीवन में आएगा। ये विकल्प बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका बिल्कुल सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक प्रारंभिक विद्यालय के गणित के अध्यापक ने निर्णय किया कि वह ज्यामिति आकृतियों पर एक इकाई योजना यानी कि यूनिट प्लानिंग बनाएगा। उसने निम्न प्रत्याशित अधिगम परिणाम लिखे। यहाँ पर कौन कौन से परिणाम है देखिए, पहला दिया गया है विविध आकृतियों को पहचानना। आकृतियों को पहचानना भुजाओं के आधार पर, बनावट के आधार पर, दिखावट के आधार पर। ये दृश्यीकरण स्तर बताया था किसने? वैन हील के सिद्धांत के अनुसार, ज्यामिति सिद्धांत के अनुसार। तो पहले विकल्प के अनुसार बच्चा दृश्यीकरण स्टेज में है। दूसरा देखिए, विभिन्न आकृतियों के बीच अंतर बताना। अब अगर बच्चा विभिन्न आकृतियों के बीच में अंतर बता ले रहा है, विभिन्न आकृतियों के बीच में अंतर बता ले रहा है, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर मैं ये आयत बनाया और ये वर्ग बनाया, तो अगर बच्चा दोनों में अंतर बता ले रहा है यानी कि वो एक तरीके से विश्लेषण स्तर पर है। क्यों? क्योंकि दृश्यीकरण स्तर पर बच्चा केवल इन दोनों को एक ही मानेगा, क्योंकि दोनों में चार भुजा हैं, क्योंकि बनावट बिल्कुल समान है, दोनों में चार भुजा है। लेकिन जब बच्चा विश्लेषण स्तर पर जाता है तब वो समझ पाता है कि हाँ, आमने सामने की भुजा बराबर है, इसमें चारों भुजा बराबर नहीं है, जबकि इसमें चारों भुजा बराबर होती है। तो यहाँ पर अगर एक तरीके से जो केवल बनावट के आधार पर बच्चा अगर चित्रों को पहचान रहा है तो वो दृश्यीकरण स्तर होगा, और अगर उसके गुणों के आधार पर अंतर कर पा रहा है तो ये आपका विश्लेषण स्तर होगा। तो विश्लेषण स्तर में जाहिर सी बात है दृश्यीकरण के बाद आता है, तो दृश्यीकरण वाली प्रॉपर्टी तो होगी ही होगी, यानी बच्चे चित्रों को देखकर पहचान ही लेंगे, साथ ही साथ उनके गुणों के आधार पर भी वर्गीकरण कर पाएंगे। तो अभी तक के हिसाब से बच्चा विश्लेषण स्तर में पहुंच चुका है। आगे देखिए, आकृतियों की भुजाओं, कोणों और शीर्षों को पहचानना, तो ये भी बात बिल्कुल सही है, दृश्यीकरण स्तर की इशारा कर रहा है। इस वजह से हमसे पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा वैन हील के ज्यामिति चिंतन के सिद्धांत के चिंतन के कौन से स्तर पर छात्रों का आकलन करेगा। तो ये कौन से स्तर की बात की जा रही है? ऑप्शन नंबर चार दिया गया है, विश्लेषण स्तर इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर है। दोस्तों, गणित पेडागॉजी के महत्वपूर्ण प्रश्नों की ये श्रृंखला आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप गणित के साथ साथ सीटेट में पूछे जाने वाले अन्य सभी सब्जेक्ट्स के कंप्लीट पेडागॉजी को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, इसके अलावा CTET previous year, upper primary और प्राइमरी के सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सोल्यूशन को डिटेल में देखना चाहते हैं, तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।